हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में भेड़िया सीरीज की अगली कॉमिक्स इंद्रजाल। कभी कभी कोई शिकारी जंगल की जमीन पर अपना जाल इस तरह फैलाता है कि जानवर तो जानवर, जंगल का जल्लाद भेड़िया भी चकमा खा जाता है। उफ, ये क्या, ये तो गड्ढा है। गड्ढा दस फुट गहरा था। किसी साधारण इंसान के लिए वहां से निकल पाना निस्संदेह मुश्किल था, मगर आठ फुट ऊंचे भेड़िया के पास बाहर आने के कई साधन थे। गड्ढे के किनारे की मिट्टी भुरभुरी है, मगर परवाह नहीं, यह पूंछ कब काबू आएंगी। पूंछ अभी वृक्ष की शाख तक पहुंच भी ना पाई थी कि भेड़िया की टांगों पर एक अजीब सी सुरसुराहट हुई। पलक झपकते ही वह सुरसुराहट भेड़िया के पूरे शरीर पर सनसनी के रूप में फैल गई। हे देवता भेड़िया! उफ, ये तो बुरी तरह से काट रही हैं, इन्हें फौरन झटकना होगा। किसी प्रकार उन मकड़ियों से छुटकारा पाकर भेड़िया उस गड्ढे से बाहर निकला। बेरहम शिकारियों ने ही इस विषैली मकड़ियों को गड्ढे में डाला होगा ताकि गड्ढे में गिरा पशु उनके काटने पर तड़प तड़प कर बेहोश हो जाए। इस गड्ढे को इस चट्टान से बंद कर देना होगा ताकि कोई निरीह पशु इसमें गिरकर मकड़ियों और मकड़ियों और शिकारियों का शिकार न बन पाए। भेड़िया की आंखें उन शत्रुओं के बारे में सोचकर सुर्ख हो रही थी। इधर दो और आंखों की सुर्खी भी बढ़ती जा रही थी। मुझे इस गड्ढे में जिसे शिकार बनाना था वो तो मैंने बना लिया भेड़िया। मैंने अपना जाल बिछा दिया है और यह जाल है इंद्रजाल। ओ, अफीम के खेत जहां एल्फांटो से टकराया था, वहां क्या हो रहा है? शायद अफीम का कोई तस्कर है। ठहरो, रुक जाओ। आह, लगता है तुम फिर अफीम के तस्करों के साथ मिल गए हो। आज तुम्हें भेड़िया के हाथों से कोई नहीं बचा पाएगा एल्फांटो। हाथी जैसे महाशक्तिशाली जिस्म के मालिक एल्फांटो पर टूट पड़ी थी भेड़िया के क्रोध की तलवार। आज मैं तुम्हारे जिस्म की ताकत को रेत के कड़ों में बदल दूंगा। था मेरे अनुयायी भेड़िया आज तुझे नोच नोच कर खाएंगे। खच आ, क्योंकि भेड़िया के जंगल को नष्ट करने वालों का आखिरी अंजाम यही है। एल्फांटो किसी नासमझ बच्चे की तरह भयभीत था। मौत की दहशत से उसकी आंखें फैल चुकी थी। भेड़िया की शक्ति के आगे आज ढह गई थी एल्फांटो की एलिफेंट पावर। ठाक। कभी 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 अपनी ताकत से भेड़िया के छक्के छुड़ा देने वाला शैतान आज भेड़िया पर हाथ तो दूर एक नाखून तक का वार न कर पाया था। काश वह देख पाता कि कितना बड़ा अनर्थ करके जा रहा है वह। जंगल की रक्षा के वचन की कैसे आज उसने धज्जियां उड़ा दी थी, मगर वो भले ही ना देख पाया हो। देख रही थी वो दो आंखें। मेरा फैलाया जाल भेड़िया के इर्द गिर्द लिपटने लगा है। <laughs> इधर आगे बढ़ता भेड़िया काई के भरे उस ताल के निकट ठिठक कर अब रुक चुका था। काई से भरे ताल में से सिंघाड़े निकालना भी कितना कठिन काम है। ये काई में से कौन बाहर आ रहा है? ओह, ये तो गोजम का खूंखार विशाल विकराल काई से लिथड़ जलदत काई गुला है। थड़ थड़ ये मुझ पर हमला करने के लिए बाहर आ गया मगर अब ये बचेगा नहीं। मैंने तुझे एक खंदक में ढकेल दिया था। तू वहाँ दुबका रहता तो मौत से बचा रहता। चाक! वहाँ से बाहर आकर अपनी मौत को ललकार बैठा है तू। उस वक्त जंगल गूंज रहा था सिर्फ़ और सिर्फ़ काईगुला की मौत की चीखों से। काईगुला के बारे में जानने के लिए पड़े काईगुला व जंगल का जल्लाद। दोनों ही कॉमिक्स चैनल पर वॉइस मोड में उपलब्ध हैं। जंगल की रक्षा के प्रश्न पर सचमुच खूंखार हो उठता था जंगल का जल्लाद। उसकी खूंखारता देखकर शत्रु दहल उठते थे, मगर मित्र, मित्रों की छाती चौड़ी हो जाती थी, पर कभी कभी उन्हीं मित्रों को कोई बात खल जाती है। रुक जाओ भेड़िया, आज मैंने तुम्हारा जो रूप देखा उसे देखकर मुझे तुमसे घृणा हो गई है। गरुड़ा की आवाज़ में ज़बरदस्त ललकार थी, जिसे सुनकर चेहरे पर चट्टान सी मजबूती लिए भेड़िया पलट गया। इसी के साथ भेड़िया के चेहरे के भाव में कठोरता आ गई। ओ तुम! जबड़े और भी शक्ति के साथ भिज गए थे उसके। उस वक्त स्थिर खड़ा ना रह सका भेड़िया। धाड़! फिर आ गया तू जंगल को बर्बाद करने। भूल गया कि भेड़िया भी ज़िंदा है। और जब तक भेड़िया ज़िंदा वो तुझे यहाँ की धरती पर हिंसा की गंदगी नहीं मचाने देगा हत्यारे। हत्यारे के बारे में जानने के लिए पढ़े हत्यारा। हत्यारा जो आज एक बार फिर भेड़िया की शोलों सी सुलगती खूंखार आँखों के सामने मौजूद था। था हत्यारा, पिछली बार तुझे ज़िंदा छोड़कर मैंने भूल कर दी थी, मगर अब उस भूल को सुधार रहा हूँ। भेड़िया के सिर पर खून सवार था। थम! मुझे मालूम है कि तू लंबी लंबी उछाले मार सकता है, मगर आज मैं तुझे भागने नहीं दूँगा हत्यारे। आज परलय समाई हुई थी भेड़िया के हाथों में। थम! किसी को मौत का रूप नज़र आ रहा था आज भेड़िया। इधर जंगल में काई के ताल और अफीम के खेत से मिली उन दो लाशों ने कबीला वासियों में दहशत मचा दी थी। किसने मारा इन्हें? कौन है हत्यारा? हम उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। इन दोनों की लाशों के इर्द गिर्द भेड़िया के पंजों के निशान मिले हैं। इन्हें खुद को जंगल का रक्षक कहने वाला भेड़िया ने मारा है। वो पागल हत्यारा हो गया है। उसने गरुणा को भी नहीं छोड़ा। मैंने अपनी आँखों से उसे गरुणा को मारते देखा है। अगर मेरी बात का विश्वास ना हो तो वहाँ जाकर ही भेड़िया के पाँव के निशान देख लो। अगर ये सच है तो भेड़िया सजा से नहीं बच सकता। और फिर भेड़िया के किले की ओर बढ़ते उस हर चेहरे पर उस वक्त कठोरता थी, आक्रोश था। सीने में एक तूफ़ान था, हलचल थी, गुस्सा था। हम खून का बदला खून से लेंगे। इस भीड़ को देखकर जेन का हृदय धड़क उठा था। जेन ने रोक लिया उन्हें। किसके खून का बदला किससे लेना चाहते हो तुम सब? इन निर्दोष जंगल वासियों के खून का बदला भेड़िया से क्या बकते हो? भेड़िया जंगल के सारे कायदे कानून भूलकर दरिंदा बन गया है। वो पागल हो गया है, हत्यारा हो गया है। कहाँ है भेड़िया? हम उसे पकड़कर जंगल की अदालत में पेश करेंगे, जहाँ उसके गुनाहों का फैसला होगा। भेड़िया भी वापस नहीं लौटा है। तो जाओ, अपनी आँखों से देखो कि जंगल की जिस धरती को वह अपना कहता है, उसे किस प्रकार खून व लाशों से बर्बाद कर रहा है। नहीं, ऐसा मत कहो, भेड़िया ऐसा नहीं कर सकता।
और अगर भेड़िया ने निर्दोषों का लहू बहाया होगा तो उसके रास्ते की सबसे बड़ी दीवार बनकर मैं खड़ी हो जाऊँगी। पूरा जंगल भेड़िया का दुश्मन बन रहा था, जबकि भेड़िया की तलाश में निकली जेन उस आवाज़ को सुनकर एक झटके से उस तरफ़ घूम गई। गरुड़ा, तुम, तुम्हें क्या हुआ? मुझे भेड़िया ने घायल किया, उसने एक निर्दोष जंगली को मार डाला था। मैंने उसे रोकना चाहा तो उसने मुझ पर भी हमला कर दिया। वह बार बार मुझे हत्यारा हत्यारा कह रहा था। मुझे उसका यह यह रूप, वह उसका व्यवहार समझ में नहीं आया जेन, और मैं उसे रोक नहीं पाया। भेड़िया कहाँ है गरुणा? भेड़िया कहाँ है गरुणा? गरुणा ने उस दिशा के विषय में बता दिया जिधर भेड़िया गया था। जेन के मस्तिष्क में अंधड़ से चलने लगे थे। सरदार, तुम गरुड़ा को फूजो बाबा के पास पहुंचाओ, वे इसके सरदार जख्मों पर मरहम लगा देंगे, मुझे भेड़िया की तलाश करनी है। जेन आगे बढ़ी। जल्दी ही जेन को भेड़िया दिखाई पड़ गया। वो रहा भेड़िया। भेड़िया! भेड़िया के कानों में भी पड़ी वह पुकार। भेड़िया ने आवाज़ की दिशा में सिर घुमाया दूसरे ही पल वह उस चट्टान से उठकर खड़ा हो गया। तुम? सरदार बघेड़ी की बेटी बागड़ बिल्ली, तुम भाले से मुझे मारने आई हो, मगर मैं तुम्हें चींटी की तरह मसल कर रख दूँगा। अब घर जाकर अपनी टूटी हड्डियाँ गिनना। उफ! बागड़ बिल्ली के बारे में जानने के लिए पढ़े बागड़ बिल्ली। खड़ आह! उसने तुम्हें भी नहीं बख्शा। वो पागल हो गया है। जंगल में भी भेड़िया पागल हो जाते हैं तो उन्हें मार डाला जाता है। मार डालो भेड़िया को। जेन उनके रास्ते की दीवार बनकर खड़ी हो गई। भेड़िया ऐसा क्यों कर रहा है? उसे मैं बागड़ बिल्ली और गरुड़ हत्यारा को नज़र आए। जब तक इस रहस्य का मैं पता ना लगा लूँ, तब तक मैं किसी को उस पर हथियार नहीं उठाने दूँगी। मैं तुमसे वायदा करती हूँ कि भेड़िया को जंगल की अदालत में मैं लेकर आऊँगी। ठीक है, तुम, हम तुम्हारी आज शाम तक प्रतीक्षा करेंगे। मुझे फ़ौरन फूजो बाबा को यह सब बताना होगा। जल्दी ही जैन फूजो के सामने थी। भेड़िया शायद किसी षड्यंत्र का शिकार हो गया है। भेड़िया को आप ही बचा सकते हैं फूजो बाबा। ओह, तुम यहीं रुको, मैं अभी आता हूँ। फूजो अपनी कुटिया में समा गया। कुछ ही मिनटों में वह बाहर आया। अब चलो मेरे साथ। इधर भेड़िया के मस्तिष्क में जैसे शॉर्ट सर्किट सा हो रहा था। पहले अल्फांटो, फिर काईगुला, फिर हत्यारा और फिर बागड़ बिल्ली। ये सब एक के बाद एक मुझ पर आक्रमण क्यों कर रहा है? और उनके आक्रमणों के विफल हो जाने के बाद अब मेरा कौन सा शत्रु मेरे सामने आने वाला है? ओह, मेरा एक और दुश्मन तेज़ी से मेरी तरफ़, मेरी ओर बड़ा आ रहा है। हाँ। सरदार को अचानक पता नहीं कैसा दौरा पड़ गया, इसे फूजो बाबा ही बचा सकते हैं। अति बलशाली, क्रूर पागल हाथियों से लड़ने वाला शैतान थबोला। मगर इसे तो मैंने हरपा के विष से मार दिया था। इसका मतलब ये उस वक्त मरा नहीं था। उस वक्त नहीं मरा था, मगर अब मरेगा। भेड़िया के उस प्रहार के साथ ही थबोला के कंठ से ज़बरदस्त चीख उबल उबल पड़ी थी। थबोला के बारे में जानने के लिए पढ़े हरपा का विष। इस बार तू मुझे हरपा से नहीं डसवा पाएगा शैतान थबोला। मगर इससे पहले कि भेड़िया थबोला को खत्म कर डालता, भेड़िया के चेहरे से अटक रही वह धूल, सर, उफ, ये क्या? बुरी तरह चकरा उठा था भेड़िया का मस्तिष्क, जिसे नियंत्रित कर पाना अब शायद उसके बस में नहीं रहा था। आह! और यह करामात थी फूजो की। तीक्ष्ण मूर्छन औषधि के चूर्ण ने इसे मूर्छित कर दिया है, जबकि इधर भड़क उठे थे वे जंगली। हमारा सरदार मारा गया, भेड़िया ने सरदार की हत्या कर दी, हत्यारा भेड़िया भेड़िया को मार डाला। ठहरो, ये जंगल के कानून के विरुद्ध है, इसे सजा जंगल की अदालत देगी। और जब होश में आया भेड़िया, आह, क्या हुआ था मुझे, और ये क्या, मुझे यहाँ किसने बांधा है? जंगल की अदालत के आदेश से तुम्हें यहाँ बांधा गया है भेड़िया। सरदार क्रूरा, फूजो बाबा, जेन, तुम सब तुम सब मुझे इस प्रकार क्यों घूर रहे हो? तुम सबके चेहरे नफरत और घृणा से क्यों सुलग रहे हैं? एक हत्यारे के लिए किसी के भी चेहरे पर ऐसे ही भाव प्रकट होते हैं भेड़िया। हत्यारा? क्या मतलब? यह हत्यारा कौन है? तुम भेड़िया, वो देखो, उन निर्दोष जंगलियों को तुमने किस बेदर्दी से मार डाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं भेड़िया सीरीज की कॉमिक्स INDRAJAAL के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।